दोस्तों वीडियो अपलोड के बाद जब व्यूज़ नहीं आते हैं तब ऑटोमेटिकली गुस्सा आ जाता है कि आखिर मैंने क्या ऐसा गलती कर रखा है जिसके कारण मेरा वीडियो par views नहीं आ रहा है। और ऐसे में दोस्तों आप लोग पागल हो जाते हो, परेशान हो जाते हो कि आखिर कैसे क्या करना है, कैसे काम करने से मेरे वीडियो par views आएंगे, ये सोच होता है। जितना न्यू क्रिएटर्स है, सारे न्यू क्रिएटर्स की माइंड में एक ही सवाल होता है कि मतलब क्या करने से, कैसे काम करने से मेरा video par views आ जाए, ये सवाल होता है। तो उससे पहले दोस्तों देखिए, ये जो प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम की सॉल्यूशन आज के इस वीडियो में आप लोग को थोड़ा बहुत मैं सिखाऊंगा, लेकिन मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि मैं एक बड़ा यूट्यूबर हूँ और आप लोग को सब कुछ सिखाऊंगा। उससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो भाई मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आपको लगता है कि मैं इस चैनल देखकर आपको लगता है कि मैं बिल्कुल न्यू क्रिएटर्स हूँ, भाई बिल्कुल ही नहीं। यहाँ स्क्रीनशॉट आप देख लीजिए, ये मेरा पुराना चैनल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर उस चैनल की लिंक है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। इस चैनल से मेरा ऑलरेडी अर्निंग हो रहा है, लेकिन इस चैनल के लिए मैं बिल्कुल नया हूँ। और एक चीज़ आप लोग को मैं बताना चाहूँगा, देखिए अगर आपके चैनल ग्रो करना है, वीडियो में व्यूज़ लाना है, तो भाई आप, आपको क्या करना है कि एक दूसरे को सपोर्ट करना है। अगर आप भी मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है, यानी कि फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो पर क्लिक किया है, तो भाई मेरी एक ही निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो आपकी वीडियो दूसरा किसी बंदा ने जब क्लिक करता है तो ज़रूर आपकी चैनल भी सब्सक्राइब करता है। तो ऐसे होता है, एक दूसरे को सपोर्ट करना है, आप अकेले कुछ भी नहीं कर सकते हो। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं स्क्रीन रिकॉर्ड के माध्यम से आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कि व्यूज़ आखिर क्यों नहीं आते हैं और व्यूज़ जब नहीं आते हैं तो रीज़न क्या है, कारण क्या है। सबसे पहले ये चीज़ आपको पता करना चाहिए। उसके बाद दोस्तों आप खुद ही समझ लेते हो कि मेरा इस गलती से video par views नहीं आ रहा है। जो गलती बड़े बड़े यूट्यूबर्स ने आप लोगों को मोटिवेट सिर्फ करता है, लेकिन व्यूज़ कैसे लाना है, चैनल कैसे ग्रो करना है, भाई एक बात भी नहीं कहता है। तो सबसे पहले तो मैं स्क्रीन रिकॉर्ड जो है ऑन कर लेता हूं और वीडियो शुरू से एंड तक देखिए। उसके बाद दोस्तों देखिए मैंने YouTube ओपन किया है। YouTube ओपन करने के बाद दोस्तों YouTube लोगो पर क्लिक करना है सिंपली, और इसके बाद दोस्तों वाई टी स्टूडियो जो है मैं ओपन करता हूँ। और दोस्तों यहाँ आप लाइव देख लीजिए, ये मेरा पुराना चैनल मैं ओपन कर रहा हूँ, आप बिल्कुल लाइव देख लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको आप बिलीव करोगे, यहाँ दोस्तों आप देख लीजिए मेरा पुराना चैनल है। तो दोस्तों देखिए मैंने एक रिसेंटली एक वीडियो अपलोड किया है। तो चलिए मैं मतलब रिसेंटली जो वीडियो है इस पर लगभग दोस्तों तीन घंटा बाद आपके video par views नहीं आ रहा है, ये आप पता लगा सकते हो। उससे पहले नहीं, अपलोड की बाद तीन घंटा बाद आपको ये आप ये पता लगा सकते हो। चलिए मैं एक दूसरा वीडियो ओपन कर लेता हूँ। कंटेंट पर मैंने क्लिक किया है और उसके बाद दोस्तों मैं इस वीडियो पर क्लिक करता हूँ।
जैसे दोस्तों मैंने इस वीडियो पर क्लिक किया है, उसके बाद दोस्तों नीचे आना है, गो टू वीडियो एनालिटिक्स पर क्लिक करना है। गो टू वीडियो एनालिटिक्स पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो इस वीडियो पर आप देखिए 2.6 के व्यूज आ चुका है। इसके बाद दोस्तों सबसे ऊपर देखिए this video has had a 2.648 views since it was published. तो दोस्तों आपको क्या करना है, राइट से स्वाइप करना है। यहाँ दोस्तों वॉच टाइम देखिए, सब्सक्राइबर देखिए इस वीडियो से 14 सब्सक्राइबर्स आया है। इसके बाद दोस्तों आपको स्वाइप करना है। इसके बाद दोस्तों इंप्रेशंस देखिए फिफ्टी, फिफ्टीन पॉइंट थ्री के। उसके बाद दोस्तों इंप्रेशंस क्लिक थ्रू रेट जो है सबसे ज़्यादा मैटर करता है, इंप्रेशंस क्लिक थ्रू रेट है। इंप्रेशंस क्लिक थ्रू रेट क्या है सबसे पहले ये आप लोग समझ लीजिए। आप लोगों को लगता है कि तो ये चीज़ मैं पहले से समझता हूँ, लेकिन भाई मैं आप लोग को बिल्कुल बारीकी से समझाने वाला हूँ। इंप्रेशंस क्लिक थ्रू रेट ये जब तक आप नहीं समझेंगे तब तक आपके वीडियो पर आप व्यूज नहीं ला पाएंगे। तो उसके बाद दोस्तों और भी मैं स्वाइप करता हूं और यहाँ दोस्तों यूनिक व्यू कितना आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इंप्रेशंस क्लिक थ्रू सबसे पहले ये इसके ऊपर बात कर लेता हूं, उसके बाद आगे मैं बात करूंगा। इंप्रेशंस क्लिक थ्रू रेट और नीचे देखिए how viewers find this video, यानी कि इस वीडियो को कैसे ऑडियंस ने, लोगों ने फाइंड किया है, कैसे पता किया है। नीचे देखिए YouTube सर्च 64.5% और ब्राउज फीचर, ब्राउज फीचर यानी कि जब आप लोग YouTube ओपन करते हो, ओपन करने के बाद दोस्तों जब यहाँ वीडियो की लिस्ट देखने को मिलता है तो इसको कहा जाता है ब्राउज फीचर। इससे कितना परसेंट ऑडियंस आया है, 22%। सबसे ज़्यादा कहाँ आया है, 64% YouTube सर्च से। इसके बाद दोस्तों नोटिफिकेशन देखिए 4.1। कभी-कभी YouTube ने काफ़ी ज़्यादा नोटिफिकेशन सब्सक्राइबर्स को भेजता है और कभी-कभी क्या होता है कि YouTube ने काफ़ी कम नोटिफिकेशन भेजता है। तो इसमें होता क्या है कि क्रिएटर्स को ज़्यादातर लॉस होता है जब YouTube ने नोटिफिकेशन बहुत ही कम भेजता है। नीचे देखिए सजेस्टेड वीडियो, सजेस्टेड वीडियो दोस्तों क्या होता है ये चीज़ आप समझ लीजिए। तो सजेस्टेड वीडियो दोस्तों ये होता है जब आप किसी दूसरे क्रिएटर्स की वीडियो देखते हो तो वीडियो देखने के बाद दोस्तों वीडियो आ, मतलब चलते हुए नीचे देखिए और वीडियो आ रहा है, तो जब दूसरा किसी ने अगर आपकी वीडियो पर क्लिक किया है और या दूसरा किसी क्रिएटर्स की वीडियो पर क्लिक किया है और वीडियो चलते हुए जब नीचे आपकी वीडियो शो करेगा और अगर वहां से उस बंदा ने क्लिक किया है तो सजेस्टेड माना जाता है।
नीचे दोस्तों और देखिए, और इंप्रेशंस क्लिक थ्रू रेट जो है ये आप लोग को मैं बिल्कुल बारीकी से समझाने वाला हूँ, ये सबसे बड़ी मैटर करता है। नीचे देखिए एक्सटर्नल साइट और ऐप्स, यानी कि व्हाट्सएप से 58.8%, यानी कि जिस बंदा ने मेरा वीडियो पर क्लिक किया है उस बंदा ने वीडियो तो देखा है देखा, लास्ट में दूसरा फ्रेंड के साथ भी शेयर किया है। गूगल सर्च 11.8 और नीचे देखिए क्रिएटर स्टूडियो 5.9 और व्हाट्सएप बिजनेस 5.9 ये लोगों ने शेयर किया है। YouTube सर्च टर्म्स नीचे देखिए दोस्तों, यहाँ कीवर्ड आपको मतलब सजेस्ट करता है कि इसी कीवर्ड्स के थ्रू आपके वीडियो देखा जा रहा है। तो इस कीवर्ड को क्या करना है, जब वीडियो आप अपलोड करते हो, अपलोड करने के लगभग तीन घंटे बाद यहाँ YouTube सर्च टर्म्स इस ऑप्शन ऑटोमेटिकली हाईलाइट होता है, शो होता है। तो इनमें से दोस्तों जो भी कीवर्ड है आपको उठाना है और उस वीडियो की टैग लिस्ट या डिस्क्रिप्शन पर वही कीवर्ड डालना है। YouTube ने डायरेक्ट आपको बता रहा है कि भाई इस कीवर्ड से आपकी वीडियो लोग देख रहा है, तो आपको इस कीवर्ड की ज़रूरत है। तो ये जो कीवर्ड है दोस्तों, आपको क्या करना है, जिस वीडियो आपने अपलोड किया है उस वीडियो की टैग, जहां टैग आप ऐड करते हो, टैग पर सेट करना है, डिस्क्रिप्शन पर सेट करना है। आइए आप बात करते हैं कि इंप्रेशंस क्लिक थ्रू रेट क्या होता है। दोस्तों जब YouTube ओपन करते हो, YouTube ओपन करने के बाद ब्राउज फीचर में मान लीजिए एक बंदा ने YouTube ओपन किया है, ओपन करने के बाद आपकी वीडियो YouTube की जो ब्राउज फीचर यानी कि ओपन करने के बाद जो वीडियो की लिस्ट देखा जाता है उसमें आपका वीडियो आया है और लोगों ने आपके वीडियो पर क्लिक नहीं किया है, स्क्रॉल करते हुए चला गया यानी कि स्किप कर दिया है, आपके वीडियो पर क्लिक नहीं किया है। तो एक बंदा ने जब दोस्तों स्किप करता है, स्क्रॉल करता है, तो मतलब एक ही काउंट माना जाता है, एक काउंट माना जाता है। YouTube ने एक बार काउंट कर लेता है कि इंप्रेशंस क्लिक थ्रू रेट कितना है। तो दोस्तों यहाँ देखिए इंप्रेशंस क्लिक थ्रू रेट जो है यानी कि हंड्रेड लोगों में से दोस्तों देखिए लगभग सौ से पंद्रह लोग मेरा वीडियो पर क्लिक कर रहा है। अगर एक, एक सौ लोगों के सामने मेरा वीडियो जा रहा है उनमें से पंद्रह लोग क्लिक कर रहा है, इसका मतलब ये है। तो जब वीडियो अपलोड करते हो, वीडियो अपलोड करने के बाद देखा जाए कि इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट जो है टू परसेंट या थ्री परसेंट, तो आप ये समझ लेना है कि हंड्रेड में से लोग एक सौ लोगों के सामने YouTube ने आपकी वीडियो भेज रहा है, लेकिन सौ में से सिर्फ तीन लोग आपकी वीडियो पर क्लिक कर रहा है। इस, इसका मतलब है कि इस वीडियो पर जो भी थंबनेल आपने बनाया है, जो भी थंबनेल साथ में सेट किया है, थंबनेल आपको चेंज करना पड़ेगा। यानी कि उस थंबनेल को ऑडियंस पसंद नहीं कर रहा है, इसलिए क्लिक नहीं कर रहा है। इसलिए इंप्रेशंस क्लिक थ्रू रेट यानी कि कितना परसेंटेज, कितना रेट है, ये चीज आपको सबसे पहले समझ लेना है। उसके बाद दोस्तों अगर देखा जाए कि देखिए मैं यहाँ एक बार बैक करता हूँ यहाँ दोस्तों देखिए views, impressions, click through rate और एवरेज व्यू ड्यूरेशन। मान लीजिए दोस्तों आपने क्या किया कि YouTube पर पाँच मिनट का वीडियो अपलोड किया है और जब यहाँ दोस्तों तीन घंटे बाद जब आप यहाँ जो रिजल्ट शो होता है, अगर यहाँ देखा जाए कि एक मिनट करके लोग आपकी वीडियो देख रहा है तो आपको क्या करना है, वीडियो ऑडियंस क्यों इतना मतलब टाइम कौन देख रहा है ये आपको पता लगाना बहुत ही ज़रूरी है। तो भी जाके ऑडियंस पूरी वीडियो देखेंगे और वीडियो पसंद भी करेंगे, चैनल सब्सक्राइब भी करेंगे और लाइक भी करेंगे। ये चीज़ पता करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है कि simply go to video analytics पर क्लिक करना है। फिर से क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको स्वाइप करना है और ऊपर यहाँ देखिए इंगेजमेंट, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे, फर्स्ट टाइम देखिए वॉच टाइम आवर्स और नीचे देखिए ऑडियंस रिटेंशन, तो यहाँ दोस्तों एक ग्राफ आप देख सकते हो। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि उस ग्राफ पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे, इसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए वीडियो जो है आ चुका है। जो भी वीडियो आपने अपलोड किया है उस वीडियो यहाँ दिखाई देता है। तो आपको क्या करना है कि दोस्तों जहाँ ग्राफ डाउन है वहाँ आपको ये जो डंडा के निशान है ये इस तरह आपको आ, मतलब आगे लेना है। दोस्तों देखिए यहाँ डाउन है तो यहाँ दोस्तों ये जो वीडियो है यहाँ दोस्तों आप क्लिक करके देख सकते हो कि उस जगह पर आपने क्या बताया है। ये जो बात आपने मतलब यहाँ जो आपने बात बोला है ये बात ऑडियंस को पसंद नहीं आ रहा है, तो ये चीज़ आपको काट कर देना है। वीडियो अपलोड करने के बाद आप ये काट कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों और भी आगे जाना है, जहां दोस्तों ये ग्राफ डाउन है वहां जाके आपको चेक करना है कि यहाँ आपने क्या ऑडियंस को बताया है, क्यों ऑडियंस इस बात को पसंद नहीं कर रहा है। तो इस बात को आपको काट कर देना है। काट कैसे करना है आइए आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। काट करने के लिए दोस्तों आपको सिंपली क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। चलिए मैं क्रोम ब्राउजर ओपन करता हूँ। वीडियो गौर से देखिए भाई, आपका हंड्रेड परसेंट फायदा होगा। काट करने के लिए दोस्तों देखिए यहाँ सिंपली आपको स्टूडियो YouTube क्रोम ब्राउजर पर आपको studio dot YouTube dot com simply आपको टाइप करना है, उसके बाद सर्च करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए कंटिन्यू टू स्टूडियो में इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों ऑटोमेटिकली यहाँ दोस्तों चैनल की जो डैशबोर्ड है ओपन हो जाता है। तो दोस्तों आपको थोड़ा टाइम वेट करना है, ये ओपन हो रहा है। देखिए ये ओपन हो चुका है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपल सा दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन देखिए, लोगो देख सकते हो लेफ्ट साइड पर, लेफ्ट साइड टॉप पर। इसके नीचे देखिए दो जो ऑप्शन है, इसके ठीक नीचे दोस्तों यहाँ एक वीडियो के आइकॉन दिया गया है, इस पर आपको क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक करता हूँ।
जैसे दोस्तों आपको क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके चैनल पर जितना वीडियो है सारी वीडियो की लिस्ट यहाँ आप देख सकते हो। जिस वीडियो की बीच में आपको पार्ट जो है काट करना है उस वीडियो के टाइटल पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए लेफ्ट साइड पर फिर से कुछ ऑप्शंस डिस्प्ले होता है। सो दोस्तों यहाँ देखिए लेफ्ट साइड पर थर्ड जो ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो थर्ड ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक करता हूँ। जैसे दोस्तों आप थर्ड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए एडिटर, यानी कि आप अपलोड करने के बाद भी आप वीडियो एडिट कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए उस वीडियो यहाँ शो हो रहा है। इसके बाद दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो जैसे कि देखिए ट्रिम कार्ट, तो आपको ट्रिम कार्ट पर क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक करता हूँ, प्लस पर मैंने क्लिक किया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ आप देखिए जैसे कि न्यू कार्ट, तो आपको न्यू कार्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप न्यू कार्ट पर क्लिक करेंगे, नीचे देखिए कुछ ऑप्शंस यहाँ आप देख सकते हो कि कौन सा पार्ट आपको काट करना है, आपको सिलेक्ट करना है। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ देखिए कुछ ड्यूरेशन टाइम दिया गया है और यहाँ वीडियो है, यहाँ यहीं से आप वीडियो चला सकते हो और देख सकते हो। तो दोस्तों मान लीजिए मुझे बीच में एक पार्ट काट करना है, जैसे कि दो मिनट मुझे काट करना है, तो ये देखिए दो रेड कलर की जो दो डंडा है, डंडा के बीच में जो पार्ट है ये काट हो जाएगा। जैसे दोस्तों आप यहाँ देखिए नीचे आप देख सकते हो, जैसे कि दोस्तों यहाँ देखिए प्रीव्यू, तो प्रीव्यू करके आप देख सकते हो। और उसके बाद दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन देखिए, जैसे कि दोस्तों यहाँ देखिए काट, दोस्तों यहाँ देखिए काट ऑप्शन है, काट ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो इस पार्ट को मतलब तुरंत डिलीट हो जाएगा। लगभग 10-15 मिनट टाइम लगता है, पार्ट के हिसाब से टाइम लगता है। अगर आप ज़्यादा मोटा पार्ट काट करेंगे उतना टाइम लगता है, ज़्यादा अगर जितना आप छोटा पार्ट काट करेंगे उतना कम टाइम लगता है। तो काट करने के बाद दोस्तों उस वीडियो को पब्लिश करना है। फिर से यहाँ दोस्तों ऑटोमेटिकली ग्रीन सेव हो जाता है, तो ग्रीन पर आपको सेव पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों काट होके ये वीडियो सेव हो जाता है। और लोग जहाँ पर मतलब आ, ग्राफ जो डाउन हो रहा है यहाँ डाउन नहीं होता है और आपके वीडियो से वॉच टाइम आपको पूरा फुल पेल कंप्लीट मिल जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह आपको काम करना है। सो दोस्तों आई होप ये वीडियो काफ़ी पसंद आएगा। वीडियो पसंद है तो बाय लाइक करना है, चैनल में नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है। सो दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही है।